अब हर खबर पे होगी आपकी नजर। हमारे सभी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर जाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारे सभी अपडेट्स आप तक पहुंच पाए।
कसम से धर्म से कसम से जियरा चकना चूर है इश्क बाजी से, कसम से जियरा चकना चूर है इश्क बाजी से।
बिहारी गमछा से कितना प्यार बा?
बिहारी गमछा से बहुत प्यार बा और गमछा हम ले ले बानी तो बिना गमछा के मूड ना आवेला।
चलिए तो र- गमछा पहिन लिया, ओकरा बाद आगे के हमनी बात कर लो।
हाँ एकदम एकदम। Bihar एक्चुअली पहचान Bihar से हमारी पहचान है और हम Bihar को क्या देंगे, हम खुद Bihar से Bihar की चीज़ों को लेके खुद अपनी पहचान बना लें, यही बहुत बड़ी बात होगी हमारे लिए। प्रीत की लत मोहे ऐसी लागी हो गई मैं मतवारी, बल बल जाऊं अपने पिया को हे मैं जाऊं वारी वारी। आ, शुरुआत में तो थी सिचुएशन के गाना गाता हूँ, अच्छा गाता हूँ, चलो ठीक है, पर बनना है इंजीनियर बनना है या एमबीए कर लो, ये सब चीज़ें थी मेरे भी मन में था। मैं भी कैट की तैयारी के लिए निकल निकला था। पटना से पाजेब बलम जी हो, पटना से पाजेब बलम जी, आरा से उठलाली मंगाई दा छपरा से चुनरिया छीट वाली।
नमस्कार, मैं हूं ऋचा शर्मा और आप देख रहे हैं RAD Network. जब धोती-कुर्ता पहनकर और सिर पे गमछा बांधकर Bihar के ये लाल स्टेज से गाना गाना शुरू करते हैं तो संगीत के बड़े से बड़े धुरंधर भी इनके सामने घुटने टेक देते हैं। जी हाँ, वैसे तो Bihar में टैलेंट की कमी नहीं है, यहाँ एक से बढ़ के एक धुरंधर हैं, लेकिन इन्हीं धुरंधरों में से बीच हैं bhawani pandey जी। इस वक्त bhawani pandey जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, प्रणाम और धन्यवाद कि आपने हमें यहाँ पे बुलाया और आपसे बातचीत करेंगे। अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके।
भवानी जी, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे कि आपके सफ़र की शुरुआत कैसे हुई?
आ, कहें तो एक गांव से मैं हूँ और जिस जगह से हूँ वहाँ पे बहुत ज़्यादा संगीत का माहौल नहीं था, पर घर में भजन कीर्तन, ब्राह्मण फैमिली से हूँ तो भजन कीर्तन दादाजी के साथ करते करते तो वहीं से संगीत में रुचि बढ़ गई हमारी। और फिर स्कूल में, स्कूल से फिर बाहर परफॉर्म करना, तो ऐसे करते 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 हम इस लाइन में आ गए और हम सिंगर बनने का सपना भी आ, मन में आ गया कि चलो टेंथ के बाद से मैं लग गया कि अभी सिंगर बनना है।
और फैमिली का कितना सपोर्ट रहा?
फैमिली का बहुत ज़्यादा सपोर्ट था हमारे कि हम सिंगर बने, ऐसा था उन लोगों का भी कि हम सिंगिंग करें, पर ऐसा कुछ नहीं था कि इसको करियर बनाएं।
पर जब जैसे जैसे मैं इस चीज़ को प्रूव करते गया, जैसे जैसे मैं रास्ता बनते गया, मिलते गया, तो उनका भी एक सपना बन गया कि नहीं अच्छे मुकाम को हासिल करे इस लाइन में।
Bihar में क्या होता है कि सभी मा, माता पिता जो होते हैं वो बच्चों में यही देखते हैं कि मेरा बेट, बेटी है तो वो मेडिकल की पढ़ाई करे और बेटा है तो इंजीनियर बने। आपके साथ भी यही सिचुएशन था?
शुरुआत में तो थी सिचुएशन के गाना गाता हूँ, अच्छा गाता हूँ, चलो ठीक है, पर बनना है इंजीनियर बनना है या एमबीए कर लो, ये सब चीज़ें थी। मेरे भी मन में था, मैं भी कैट की तैयारी के लिए निकल निकला था, पर म्यूज़िक से इतना लगाव हो गया कि फिर मैंने छोड़ दिया तैयारी, छोड़ के फिर मैं कोलकाता शिफ्ट हो गया सीखने के लिए। और घर वाले भी मना कभी नहीं किया, उन्होंने सपोर्ट ही किया जहाँ तक।
आपने ज़्यादातर जो गाना गाया है वो फोक है, तो कहीं ना कहीं Bihar का ये जो संस्कृति और संस्कार है उसको आपने जीवित रखा है और आगे भी क्या रखेंगे?
जब हमारी शुरुआत हुई थी तो मैं सूफ़ी और बॉलीवुड और गाने करता था, भजन भी गाता था, पर जो भोजपुरी का एक दौर अभी चल पड़ा था, अब जब मैं मैं भी समझो कि अभी म्यूज़िक में आ चुका था, ग्रेजुएशन कर रहा था, उस समय से एक भोजपुरी म्यूज़िक का जो फोक का दौर है वो कुछ बदल गया। जैसे अश्लील गाने आने लगे, बहुत सारे गाने, तो फोक कहीं ना कहीं दब रहा था, जो ओरिजिनल चीज़ें हैं, माटी की चीज़ें हैं, वो दब रही थी। और जो चीज़ें नहीं दिखनी चाहिए, जो चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, जिन चीज़ों से हमारी छवि कहीं ना कहीं Bihar की छवि धूमिल हो रही थी, अगर कला और संस्कृति की बात करें तो वहाँ पे ये छवि कहीं ना कहीं ख़राब हो रही थी। तो मेरे मन में आया कि चलो हम इस चीज़ को लेके बढ़ें ताकि फोक हमारा, जिस तरह से शारदा सिन्हा जी मिसाल हैं हमारे Bihar से, तो हम चाहेंगे कि एक ऐसी ही मिसाल हो, हमारी संस्कृति परंपरा पे कोई दाग ना हो, तो इसलिए फोक को मैं लेके चल रहा हूँ।
बिहारी गमछा से कितना प्यार बा?
बिहारी गमछा से बहुत प्यार बा और गमछा हम ले ले बानी, तो भाई गमछा दा हमरा के, तो बिना गमछा के मूड ना आवेला।
चलिए तो गमछा पहन लिया, ओकरा बाद आगे के हमनी बात कर लो।
हाँ एकदम एकदम।
एक गाना आपने गाया था स्टेज से, वो गाना था शायद इश्कबाजी से।
इशकबाजी से, हाँ
बिल्कुल, तो मैं चाहूँगी कि दर्शकों को आप सुनाएं, लेकिन गमछा पहन के सुनाइए।
हाँ बिल्कुल, पगड़ी बांध लें।
बिल्कुल पहन लीजिए। तो इसको कहते हैं बिहारी, और जो हमारा संस्कार और हमारी जो संस्कृति है उसको लेकर आगे बढ़ना, क्योंकि यहाँ से Bihar से Mumbai तक का सफ़र किया इन्होंने, ये सफ़र का, काफ़ी संघर्ष भरा होगा, ज़रूर होगा, लेकिन जिस तरह से इन्होंने प्रेजेंट किया है Bihar को, वो काफ़ी मिसाल देने लायक है। तो वो जो गाना आप गाने वाले थे वो सुनाइए।
हाँ जी हाँ जी, मैं सुनाता हूँ। मधुआ पी के प्रेम का हम हैं तनिक बौराए से, रवो माशूका यार हम हैं बीच ना कोई आए रे हो, उसके नैनों नीट दारू से गजब चढ़ जाए रे, तब से हमरी वो है जब से जग में आशिक आए रे, कसम से धर्म से कसम से जियरा चखना चूर है इश्क बाजी से, कसम से जियरा चखना चूर है इश्क बाजी से। आरा हिले छपरा हिले, आरा हिले छपरा हिले, बलिया हिले ला कि तोहरी लच के जब कमरिया सारा जिला हिले ला कि तोहरी लच के जब कमरिया।
वाह वाह, बहुत बढ़िया।
Thank you.
ये जो स- अ, शुरुआत हुई आपकी सफ़र की संगीत की, तो आपने कितने शोज किए हैं अभी तक?
आ, हमने काफ़ी शोज़ किए, सैकड़ों शोज़ किए हैं और करता हूँ। कोलकाता में भी रहता था तो शोज़ करता था, पहले बॉलीवुड सूफ़ी करता था। अभी मैं हर जगह कोशिश करता हूँ कि अपने फोक को रखूँ। जैसे अब बॉलीवुड सूफ़ी का भी प्रोग्राम है तो मैं अपने फोक को उसके साथ ज़रूर चाहता हूँ कि रखूँ।
भवानी जी इसके लिए भी पॉपुलर हैं, आप दो चीज़ों को, दो भाषाओं को मैशअप कर देते हैं। मग- मगही के साथ ये मैथिली मिला लेते हैं और मैथिली के साथ भोजपुरी, तो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया?
कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में आया चूँकि हमारे Bihar में विविधताएं बहुत हैं। जिस तरह से इंडिया में विविधताएं, जैसे कि इंडिया में पंजाब है तो पंजाबी, Bihar है तो भोजपुरी, तो पर Bihar में अगर अच्छे से अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पांच भाषाएं हैं, पांच बोलियाँ हैं, तो पांच भाषाएं, अलग अलग साहित्य भी है उनका। और जैसे होली होता है, हम अंग प्रदेश से हैं तो हमारे यहाँ की होली का अलग ठेका होता है, ताल होता है। उसके बाद भोजपुर में जब जाते हैं तो वहाँ
होली भी नज़दीक आ रहा है तो एक होली का गाना आपसे हो जाए।
ज़रूर, हमने होली भी गाया था वहाँ पे, तो होली भी ज़रूर सुनाएंगे। एक <clears throat> तो होली गीत भी सुनाए सुनाते हैं। तो इससे पहले हम कुछ मैसअप सुनाएंगे आपको, जो जिस तरह से पंजाबी फोक के साथ अपना बिहारी फोक, बिहारी फोक के साथ फिर राजस्थानी कैसे जाते हैं।
अभी तक आपको स्टेज पे देखा था, अब आप सामने बैठे तो आपसे सुनना तो लाजमी होता है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो हम सुनाते हैं किस तरह से हम अपने फोक को कहीं कहीं ना कहीं एक फोक हम हमारा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो भाषाएं अलग हो सकती हैं पर सुर एक ही होता है। सुर जो है हमारे सात सुर हैं उसी सुरों में पिरोया जाता है। बोलने का तरीका, अंदाज अलग हो सकता है। तो हम ने कोशिश की है कि कैसे एक दूसरे कनेक्ट हो होते हैं हमारे फोक। तो हम पंजाबी अभी कुछ करने भी जा रहे हैं, फ्यूजन भी, तो हम सुनाते हैं। <clears throat> पटना से पाजेब बलम जी हो, पटना से पाजेब बलम जी, आरा से उठलाली, मंगाई दा छपरा से चुनरिया छीट वाली। झनन झनन तेरी नौबत बाजे, ये पंजाबी है। झनन झनन तेरी नौबत बाजे, झांझ बजे घड़ी याल भला झूले लालन, सिंदड़ी दा सेवण दास गिशाबाद कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, अली दा पहला नंबर, कानपुर से कंगना की, बम्बई से बाला, जिला मोतिहारी से है, जिला मोतिहारी से है, जिला मोतिहारी से मोतियन के माला, बीकानेरी बिंदिया चमचम, बीकानेरी बिंदिया चमचम, बनारस से बाली, मंगाई दा छपरा से चुनरिया छिटवाली, मंगाई दा छपरा से चुनरिया छिटवाली।
वाह,
ओ साजन साजन मैं करूं, साजन जीव जड़ी, बिन साजन कैसे कटे, मारे दिन अरु रैन, केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश देश रे, पधारो मारे देश देश रे, पधारो मारे देश।
बहुत बढ़िया। भवानी जी, जब आपने अपने स- संगीत के सफ़र की शुरुआत की, जमुई से आप हैं और जमुई से Mumbai तक का सफ़र कितना संघर्ष भरा रहा?
संघर्ष हो रहा रहा चूँकि जमुई में जब मैं काफ़ी टाइम हो गया जब मैं ऐसे ही गाता था भजन में, कीर्तन में, या फिर स्कूल के तरफ से जाता था, तो कहीं सीखने का मौका नहीं मिला था। पर जब मैं टेंथ में, नाइन्थ में था तो एक कंपटीशन था जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे था, तो पहली बार दादाजी देखने के लिए गए थे। उससे पहले मैं अवार्ड लाता था, न्यूज़पेपर में आता था, फिर पता चलता था घर में।
तो ऐसा हुआ कि दादाजी गए तो वहाँ पे जिन्हों जो अवार्ड दे रहे थे उन्होंने बात करने की कोशिश की कि हमसे बताया कि बहुत अच्छी आवाज़ है, कोई है घर वाले तो बुलाओ। फिर दादाजी से मुलाकात उनकी कराया, फिर उनको उन्होंने बताया कि बंदा अच्छा करेगा तो इसे सिखाइए। फिर वहाँ पे मैंने सीखना शुरू किया, पंडित चंदन कुमार गुप्ता जी उनके पास सीखा। अभी उनका वो नहीं है इस दुनिया में, पर उन्होंने बहुत कुछ सिखाया, हमारा बेस तैयार कर दिया संगीत का। फिर उसके बाद ग्रेजुएशन करने के बाद आ, मैं निकल गया कोलकाता कि जमुई में रह के तो बहुत कुछ स्कोप नहीं था, अभी म्यूज़िक में करियर बनाना है या कुछ और सीखना है, फ्यूजन करने, अभी जैसे वेस्टर्न को सीखना था, अभी गिटार सीखना सीखा, तो ये सब कोलकाता में फिर मैंने किया। वहाँ पे पंडित राजा बोस उनके पास मैंने सीखा, काफ़ी दिन सीखा, उनके पास रहा, उनके घर में रह के सीखा, तो वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला। उसके बाद से वहीं से फिर हमारा dil hai hindustani हो, स्टार प्लस, फिर स्टार प्लस के ऑडिशन में जाके स्टार प्लस पे गाया, फिर अभी last year the voice India में, तो इस तरह से हमारा सफ़र यहाँ तक पहुँचा है।
चलिए, नेशनल प्लेटफॉर्म पे आप गए, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका कि आपने एक Bihar को भी एक पहचान दी है वहाँ जाकर।
Bihar एक्चुअली पहचान Bihar से हमारी पहचान है और हम Bihar को क्या देंगे, हम खुद Bihar से, Bihar की चीज़ों को लेके खुद अपनी पहचान बना लें, यही बहुत बड़ी बात होगी हमारे लिए। और Bihar में इतनी चीज़ें हैं, Bihar से इतनी चीज़ें हैं जिनको अगर हम संजोएं तो विश्व भर में जिस तरह से हमारा नाम और जिस जिस तरह से हमारे चीज़ों को लोग ले रहे थे और जिस तरह से नाम था, विश्व से लोग यहाँ सीखने आते थे, तो अभी भी चीज़ें हैं, ज्ञान है यहाँ पे, और यहाँ की उर्वरा शक्ति बहुत है हमारे Bihar की, तभी इन विषम परिस्थितियों में भी लोग निकल के आगे बढ़ जाते हैं। ये मुश्किल काम होता है थोड़ा सबके लिए।
अच्छा, संगीत एक कला है, संगीत एक साधना है, लेकिन जिस तरह से अब यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे गाने निकल आ रहे हैं जो कहीं ना कहीं अश्लीलता दिखाता है, तो भोजपुरी को इस तरह से प्रदर्शित किया जा रहा है, क्या ये सही है?
जी जी। मैं ऐसे गायकों से यही गुजारिश करूंगा, निवेदन है आपसे कि आप गाएं, बहुत अच्छा गाते हैं, आप अच्छा परफॉर्म करते हैं, आप अच्छा एंटरटेन करते हैं लोगों को, तो एंटरटेनमेंट में आप अगर संगीत को जोड़ते हैं तो संगीत की जो गरिमा है उसको बनाए रखिए। उसके साथ साथ कहीं ना कहीं आपके Bihar की जो माटी की पहचान है, अगर आप पहचान आप इस तरीके से देंगे, एक चीप तरीके से देंगे, तो आपके संस्कार पे कहीं ना कहीं आगे चल के या अभी भी उंगली उठ सकती है, उठता है, उठ ही रहा है। तो आप कोशिश करें कि आप चीज़ें गाएं, एंटरटेन करें लोगों का, फुल एंटरटेन करें, पर अश्लील चीज़ों से बचें और अच्छी चीज़ें गाएं। अच्छी चीज़ों की कमी नहीं है और उसकी कदर है। जैसे केसरिया बालम हम गाते हैं, क्यों गाते हैं भाई? संगीत अच्छा है इसलिए हम राजस्थानी फोक गा रहे हैं, और वो भी हमारे फोक को तभी गाएंगे जब हम अच्छी चीज़ें देंगे। शारदा सिन्हा को सब जानते हैं, सभी पहचानते हैं और सब उनके गानों को पसंद करते हैं। तो म्यूज़िक अभी हम पंजाबी Bihar में देखते हैं कि कई जगह जाते हैं या अक्सर लोग बिहारी जो यूथ हैं उन भोजपुरी गाने गाने सुनने के लिए, संगीत सुनने के लिए कभी भोजपुरी गानों का प्रयोग नहीं करते हैं अक्सर, क्योंकि उनके पास होता नहीं है। बस आपके पास डीजे टाइप के गाने हैं तो हर टाइम तो डीजे नहीं सुन सकते लोग, तो फिर किशोर कुमार, मोहम्मद रफ़ी साहब के पास जाना पड़ता है या फिर सोनू निगम के पास। तो आपके पास पहुँचें लोग तो आप भी ऐसी चीज़ें दें, आपके पास है आवाज़ है, अच्छी आवाज़ भगवान ने दी है, अच्छा मुकाम आप हासिल कर रहे हैं, तो आपसे निवेदन है कि आप अपनी चीज़ों को ऊपर लेके आएँ और इंटरटेन करें लोगों का इस तरीके से।
बहुत कलाकार को सुनते देखा है, सबने देखा, और लोग भी कहते हैं कि बिहारी टैग के कारण उनको बहुत दिक्कत होता है Mumbai में। आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ क्या?
बिहारी टैग के कारण इसलिए दिक्कत होती है कि बिहारी जो फिल्में बनती हैं तो कहीं ना कहीं अभी कुछ कुछ डायरेक्टर्स हैं जो स्टैंडर्ड ला रहे हैं, म्यूज़िक डायरेक्टर्स भी कुछ गानों में स्टैंडर्ड ला रहे हैं, पर अच्छे जो गाने बनते हैं वो दिखते नहीं हैं। इस तरह से माहौल बन गया कि लगातार सब यही चाह रहे हैं, पर पटना में ही कितने लगभग 200-300 स्टूडियोज़ हैं, तो लगातार वहाँ बिजनेस हो रहा है कि आओ किसी को भी गाना गवा देंगे, किसी को भी सिंगर, क्योंकि ऑटो ट्यून लगा देंगे बस सिंगर बन जाएंगे आप लोग। तो कई जगह तो ऐसा हो, ऐसा भी हो रहा है, राइटर भी कुछ भी लिख देते हैं, कुछ भी गा देते हैं, ऑटो ट्यून लगा दिया, सिंगर बन गए, पाँच सौ रुपये में गाने बनेंगे, तो कोई भी चाहेगा ना हम सिंगर बन जाएं, पॉपुलैरिटी सबको चाहिए।
राइटर भी बहुत सारे हो जा रहे हैं, सिंगर भी बहुत,
तो ये जो गलत तरीके से संगीत का दुष्प्रचार हो रहा है और इसके कारण Bihar सफ़र कर रहा है। Bihar हमारी संस्कृति और हमारा जो फोक है, लोक संगीत है, वो सफ़र कर रहा है। जिस तरह से होली के जो गाने पारंपरिक होते हैं, तो ये चीज़ें, जैसे कि अभी होली कितनी अच्छी होली है, हमारे एक राइटर हैं उन्होंने लिखा है, मेरे को अभी दिया है, वो मैं रिकॉर्ड भी करूँगा। <clears throat> अवध भैले सारा बोर, राम लाला छेड़े ले जगीरा, अवध भैले सारा बोर, राम लाला छेड़े ले जगीरा। तो इस तरह के गीत बजते ही होली का फील आता है अंदर में, एक लगता है कि धूल उड़ रहा है, फूल खिल रहे हैं, तो इस तरह का फील हमारे ओरिजिनल चीज़ों से मिल सकता है। हम चाहेंगे कितना डीजे बजा के हम नाच लें गा लें, पर वो होली वाला फील उमंग नहीं है। जैसे कि बसंत का महीना आते ही, हो सरस्वती पूजा आने से ही होली का फील आने लगता है वातावरण में, ऐसा मन में अंदर से मेरे को लगता है। ऐसा अगर जो फील करते हैं, जो माटी से जुड़ा हुआ है उसको ज़रूर मिलेगा। आप निकलेंगे तो इस तरह का वातावरण हो जाता है, मौसम ऐसा हो जाता है। तो ये चीज़ें फील करने की हैं और आप ऐसा माहौल कभी हमें नहीं लगता कि इन चीज़ों को ख़त्म कर देना चाहिए, इन चीज़ों को बचा के रखना बहुत ज़रूरी है।
Bihar की छवि खराब करने में बिहारी का कितना बड़ा योगदान रहा?
जी, जैसा कर्म करोगे वैसा फल देगा भगवान। तो जैसी करनी वैसी भरनी के तर्ज पे चल रहा है Bihar. Bihar नहीं हर कोई चलता है, तो हम जैसे गाने गाएंगे तो इज्जत वैसी ही मिलेगी ना हमें।
हम अगर अगर हम पंडित भीमसेन जोशी को जो सम्मान मिलता है क्लासिकल में, तो वो उन्होंने वो चीज़ संगीत के लिए किया, इसलिए उनको मिल रहा है। सोनू निगम जिस लेवल पे म्यूज़िक को लेके गए या जा कर रहे हैं, या जो हमारे यहाँ शारदा सिन्हा जी ने किया, तो उनको उनका जो सम्मान है वो सम्मान चाहेंगे कि एक अश्लील गाने वाले जिस तरह से अभी गाने बनते हैं, तो उन्हें संगीत संगीत एक अलग चीज़ है, एंटरटेनमेंट अलग चीज़ है। संगीत है कि आपको खुशी भी देता है, अलग अलग फीलिंग्स हैं उसमें, हंसना रोना आप सुरों के साथ हो जाता है। ऐसा कि आप ऐसा होता है ना, गाने सुनते हैं तो कभी अपने आप गाना सुनने से ही वो फील, गाने में इतनी इतनी ताकत है संगीत में कि कहीं बज रहा है, कहीं आवाज़ आ रही है तो हमारी फीलिंग्स चेंज हो जाती है। हम हंस रहे होते हैं तो हो सकता है इमोशनल हो जाएं, रोने रोने लगें, तो वो संगीत में तो उन चीज़ों को अगर हम छोड़ देंगे तो संगीत नहीं बचेगा, केवल मस्ती बचेगी, एंटरटेनमेंट आप कर सकते हैं, पर कितना देर तक आप नाचेंगे?
बोर हो जाएंगे।
हाँ, तो संगीत का फिर मतलब नहीं बनता वहाँ पर हल्ला बोल शोर शराबा कर सक, कह सकते हैं इसको। तो शोर शराबा के साथ साथ अगर संगीत को आप प्रायोरिटी दें तो आप संगीतकार के नाम पे आपके बाद भी उसे लोग सुने। काम ऐसा करना चाहिए जिससे लोग आने वाली पीढ़ी भी सीखें, आपको सीख के आपको कॉपी करके कुछ सीखने को मिले उनसे। ऐसा कुछ ना करते हैं कि जिससे कॉपी करके और बह जाएँ लोग।
स्टेज पे आपको जब देखा था आपके मम्मी पापा ने तो उनका क्या रिएक्शन रहा?
अब मम्मी पापा को तो खुशी मिलती है, अगर बच्चे अच्छा करते हैं तो कोई ऐसे माँ बाप नहीं जिनको खुशी नहीं मिलती। तो वो भी बहुत खुश थे और उनकी भी आशा थी कि हम अच्छा करें, और अभी भी वो चाहते हैं कि हम अच्छा करें। और मैं स्कूल टीचर भी था हाई स्कूल में, तो मैंने छोड़ दिया जब dil hai hindustani का मैं चार पाँच महीने ही किया था, क्योंकि मेरा मन नहीं था जॉब करने का, क्योंकि मेरा जिस जगह से हूँ एक इंस्पिरेशन बनना चाहता हूँ, क्योंकि वहाँ पे माँ बाप बच्चे, जिस तरह से आपने बताया था कि Bihar में कहते हैं कि डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, तो ये बातें होती हैं, हर जगह होती हैं, हमारे यहाँ भी थी। इसलिए जब मैंने क्लास शुरू किया सिखाना वहाँ पे कि चलो वहाँ के बच्चे मैंने सीख के आया तो मैं शुरू किया था सिखाना, तो बच्चे जल्दी चले जाते थे, लड़कियाँ। तो मैं पूछता था क्या हुआ, तो बोलती थी कि घर में बता के नहीं ज्वाइन क्यों क्लास, नहीं तो फिर मैं ट्यूशन का पैसा बचा के इस इधर। मैं बोला पैसे मत दो, सीखो। पर पर वहाँ पे होता था कि पता चल जाए घर में तो मना कर देंगे, मत सीखो, सीखना नहीं है। मैं गया भी कई स्टूडेंट्स के घर गया तो इनका उनका जवाब था कि क्या करेगा भवानी दा ये करके। तब मैं जॉब छोड़ना ये किया कि फैसला किया कि जॉब छोड़ दूंगा, क्योंकि अगर जॉब करूंगा तो लोग फिर यही कहेंगे कि देखो वहाँ गया, इतना बड़ा मंच हासिल किया, फिर क्या हुआ यहीं गांव में आके। नहीं, उन बच्चों के लिए इंस्पिरेशन, क्योंकि कई कितने सारे बच्चे हैं, जमुई से सैकड़ों बच्चे हैं जो अभी अपने गिटार सीख रहे हैं, गाना सीख रहे हैं, कर रहे हैं, बाहर रह के भी सीख रहे हैं, हमसे पूछते हैं, सजेशन लेते हैं।
तो हम इन चीज़ों को, उनको, उनका दिल नहीं तोड़ सकते, इसलिए हमने सफ़र चालू कर दिया, जॉब छोड़ दिया और अभी भी हम कुछ अच्छा ही करने की कोशिश में हैं।
आगे की क्या प्लानिंग है?
आगे की प्लानिंग है कि अभी जिस तरह से कोक स्टूडियो, उस तरह से फोक स्टूडियो हो हमारा Bihar का, तो हम उस पर काम कर रहे हैं। फोक के साथ फ्यूजन, इंग्लिश के भी साथ करेंगे, वेस्टर्न के साथ करेंगे। एक बैंड रेडी कर रहे हैं जो बैंड पूरे Bihar का हो, Bihar का हो, अपने Bihar का हो, फेमस हो, वो पूरे इंडिया में फोक एंड फ्यूजन करे, परफॉर्म करे, हर जगह पॉपुलर हो। तो हमारी कोशिश है, हम ऐसे ऐसे आर्टिस्ट को, Bihar के आर्टिस्ट को जोड़ रहे हैं उसमें, और यही तैयारी है हमारी। और हम कला संस्कृति विभाग Bihar से भी गुजारिश करेंगे, सरकार से भी, कि ऐसे जो यूथ हैं, ऐसे जो बहुत कम लोग हैं जो अपने फोक को लेके चल रहे हैं, तो उनको मंच दें। जिस तरह से राजस्थान सरकार, पंजाब सरकार प्रमोट करती है आर्टिस्ट को, तो यहाँ पे शायद उन लोगों को नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो आपसे गुजारिश है कि आप ऐसी चीज़ों को प्रमोट करेंगे तो हमारा Bihar आगे बढ़ेगा।
चलिए, अभी बसंत का मौसम चल रहा है तो मैं चाहूँगी आप दर्शकों को एक बसंती बहार सुना दें।
बसंती बहार एक गाना है जो भोजपुरी में है, पवन सिंह जी का है, तो वो गाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब बसंत मतलब वो इससे जुड़ा हुआ है कुछ, इस लाइन भी, वर्ड भी यूज हुआ है, तो मैं सुनाऊँ सुनाता हूँ थोड़ा सा दो लाइन। बसंती बयार बाहल सरसों फुलाइल, बसंती बयार बाहल सरसों फुलाइल, ए हो पिया काहे बड़ा तू भुलाइल, ए हो पिया काहे बड़ा तू भुलाइल, तू तो न अइला तो हर चिट्ठी बाइल, तू तो न अइला तोहर चिट्ठी बाइल, ए हो पिया काहे बड़ा तू भुलाइल।
भवानी जी, संगीत की बात करें तो Bihar में एक ऑप्शन कैसे हो सकता है ये करियर का, क्योंकि बच्चे सीखना चाहते हैं, करना भी चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको करियर का एक ऑप्शन बेटर नहीं मिल पाता।
जी, एक्चुअली Bihar में तो माहौल बहुत कम है गीत संगीत का। जैसा कि पहले भी आपने कहा कि आप भी जानती हैं, सभी जानते हैं कि यहाँ पे लोग ज़्यादातर, क्योंकि काम की कमी है, यहाँ पे काम की कमी है। अभी कुछ डेवलपमेंट हुई है, लोगों को रोज़गार शायद मिले अभी, पर अवसर यहाँ पे बहुत ज़्यादा करने के बाद थोड़ा कुछ मिलता है, ऐसा होता है। या बहुत ऐसे सिंगर्स को मैंने देखा है जो बहुत कुछ करके सीख के भी Bihar में रह के बहुत कुछ नहीं कर पाए। पर माहौल बदल रहा है, दौर बदल रहे हैं। जैसे संगीत की अगर करियर की बात करें तो सबसे पहले तो संगीत जिस तरह से है, संगीत एक संस्कार है।
हम बच्चों में संगीत की शिक्षा इसलिए देते हैं या ज्ञान की, सबसे पहले तो ये होना चाहिए आधार लोगों का, तभी संगीत जन जन तक पहुंचेगा और इंटरेस्ट बढ़ेगी। कि संगीत ये नहीं कि हम अगर बड़ा हम सोनू निगम बनेंगे या पवन सिंह बन जाए तभी संगीत सीखना है, ये तो कभी होना ही नहीं चाहिए। संगीत और डांस और ये एक आर्ट है, एक इंसान के अंदर बोलते हैं ना कि कला, विद्या, ज्ञान, इसके बिना आप एक मनुष्य पशु के ही समान है, तो आप इसलिए बने हैं। और संगीत अगर आपके अंदर गाने की कला है, आवाज़ अच्छी भगवान ने दी, तो आपको सीखना चाहिए, क्योंकि ये आपके बाद आपकी पीढ़ी को, आपके परिवार में ये मनोरंजन का कारण बन सक बनेगा, आपको एक अलग पहचान मिलती है, आपके घर में भी सम्मान मिलता है। तो संगीत इस तरह से एक संस्कार के रूप में पहले धारण करें और वो डेवलप हो जाता है, किसी किसी में स्पेशल हो जाता है, बहुत अच्छा आप कर रहे हैं तो अपने आप आपको रास्ते मिलते हैं। लोग खुद आवाज़ भी पसंद करते हैं ना कि हम भी एज ए सिंगर काम कर रहे हैं, इंडस्ट्री में ट्राई कर रहे हैं गाने के लिए, तो पर हमारी आवाज़ को प्रूव करना पड़ेगा कि ये हमारी आवाज़ लोगों को अच्छी लग रही है। लोग हमें खरीदते हैं, हम उनको बेचने की कोशिश करें ना करें वो खरीद लेंगे, रख देंगे, हम उनके सामने रखने की कोशिश करेंगे। हम जो तैयार करते हैं, हम जो सीखते हैं, बनाते हैं, हम उनको हम दुकान में, मार्केट में रखते हैं, तो लोगों को पसंद आ गया तो अब ये चीज़ें लक की बात होती हैं। और सिंगर और ये सब बहुत कम होता है जो कि जिनको कि बहुत बड़े मुकाम मिलते हैं, तो एक फेमस होना तो वो अलग बात है। लेकिन करियर के रूप में अभी म्यूज़िक टीचर के रूप में भी आप बन सकते हैं, आप सिखा सकते हैं, रेलवे में भी जॉब है इसके लिए, रेडियो में है, दूरदर्शन में है, आप सिखा सकते हैं, स्कूलों में सिखा सकते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आपके रोज़गार के साधन हो सकते हैं। कई यूनिवर्सिटीज़ हैं जो म्यूज़िक के, के कोर्सेज चला रही हैं, तो वहाँ से आप लोगों को बहुत फ़ायदा हो सकता है। अभी कला संस्कृति विभाग की तरफ से भी कुछ चीज़ें आ रही हैं जिनमें जॉब्स हैं, जो उस जॉब के लिए केवल संगीतकार ही बैठ सकते हैं, जिन्होंने डिग्रियाँ ली हैं, जिन्होंने सीखा है प्रॉपर। तो अवसर तो हैं, पर अवसर के लायक हमें भी बनना पड़ता है,
मोर और लेस आपको मेहनत करनी पड़ेगी, पूरी लगन के साथ, शिद्दत के साथ काम करना पड़ेगा, क्वालिटी जनरेट करना पड़ेगा, तभी आप पहचान बना पाएंगे।
मेहनत करनी पड़ेगी। जी जी हाँ।
आपके लाइफ में वो कौन सा संग, गाना है जिसको आप जी रहे हैं और जिसको आपने फील किया है, महसूस किया और उसको गा के आप आगे बढ़े हो?
अ, ऐसा कोई गाना नहीं होता जिसको गा के हम आगे बढ़े हैं, पर गाने जो होते हैं ना कुछ एक दिल के करीब होता है। सूफ़ी गाने से बहुत लगाव रहा है, तो जैसे कि हमने शुरू किया था कैलाश खेर जी का गाना, जब मैं बॉलीवुड गाना ही गाना शुरू किया तो उसमें कैलाश जी के गाने, मोहम्मद रफ़ी साहब के गाने, ये सब गाता था। तो वो गाना मैं सबसे पहला गाना जि, जिसने मुझे मंच दिया था बढ़िया, और तो वो गाना मैं सुनाऊँ, मोहम्मद रफ़ी साहब का <clears throat> सॉन्ग है, तो मैं दो लाइन, हाँ, उसके बाद फिर मैं कुछ सूफ़ी भी सुनाऊंगा।
चाहेंगे सुनना आप?
ये रात जैसे दुल्हन बन गई चरागों से, करूँगा और उजाला, मैं दिल के दागों से। आज के रात मेरे दिल के सलामी ले ले, दिल के सलामी ले ले। कल तेरे बज़्म से दीवाना चला जाएगा, शम्मा रह जाएगी परवाना चला जाएगा। आज के रात। ये गाना थैंक यू। और सूफी गाने तो हमने शुरू किया था, तो मैं वो गाना था, प्रीत की लत मोहे ऐसी लागी, हो गई मैं मतवारी, बल बल जाऊं अपने पिया को, हे मैं जाऊं वारी वारी। मोहे सुध बुध नाए रही तन मन की, ये तो जाने दुनिया सारी। बेबस और लाचार फिरूं मैं, हारी मैं दिल हारी, हारी मैं दिल हारी। तेरे नाम से जी लूं, तेरे नाम से मर जाऊं, तेरी जान के सदके में कुछ ऐसा कर जाऊं, तूने क्या कर डाला, मर गई मैं मिट गई मैं, हो जी हाँ हाँ जी हो गई मैं तेरी दीवानी दीवानी, तेरी दीवानी दीवानी।
बहुत ही बढ़िया। तो ये थे संगीत के धुरंधर और bihar ke lal bhawani pandey जी, जिन्होंने कहीं ना कहीं एक नेशनल प्लेटफॉर्म पे ये साबित किया है कि Bihar में वो बात है और Bihar के जो लोग हैं वो किसी से कम नहीं हैं। और ख़ास बात ये है कि इन्होंने Bihar की संस्कृति और संस्कार को बखूबी बरकरार रखा है और बर-, जो प्लेटफॉर्म है, बड़ा प्लेटफॉर्म है नेशनल और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, उन्होंने वहाँ जाकर इस बात को साबित किया है कि हमारा संस्कार और हमारी संस्कृति ही हमें एक पहचान दिला सकता है। बहुत ही अच्छा मैसेज आपके तरफ से और आप जो काम कर रहे हैं उसमें आप आगे बढ़िए और आपको जल्द ही Bihar में एक नई इंडस्ट्री देखने को मिलेगी और वो इंडस्ट्री होगा फ्यूज़न का, जिसमें आपको Bihar का जो फोक चीज़ है वो आपको अलग तरीके से मिलने वाली है। तो हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
बाकी के अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए RAD Network. नमस्कार।
हम है RAD Network, हम करते हैं जन की बात।
आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं।